युमना को personally dark, cause based, basically मुश्किल स्क्रिप्ट बहुत एट्ट कर दी है और उनका focus जादा characters पर होता है ना की स्क्रिप्ट पर और तेरे बिन शो में मीरब और मुर्तसिम की fights का concept उन्हें बहुत सही लगा था और उन्हें लगा था कि ये topic audiences को बहुत click करेगा और शायद इसी वज़े से शो में उनके lead actor वहाज ने भी उनके लिए कुछ ऐसा ही कहा और युमना के कहने पर अपनी life का एक ऐसा decision ले लिया जिसे सुन कर आप लोगों को जरूर खुशी होगी क्या था वो decision ये जानने के लिए बने रही है इस video के end तक साथ ही मेरे चानल को subscribe और इस video को like जरूर करना क्योंकि मैं बताने वाली हूँ युमना जैदी की अब तक की सारी अंजानी बाते जिन से शायद आप अंजान होंगे तो यदि ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीस इस video को like करना बिलकूल मत भूलना युमना जैदी का जन 30 जुलाई 1989 को लाहौर में हुआ था और उनकी परवरिश भी लाहौर में हुई उनकी रूट्स पंजाब पाकिस्तान के पकपटान के एक छोटे से गाउ अरिफवाला से रही है बचपन में छोटियों में वो अपनी नानी के पास कराची जाया करती थी और वहां उनके घर में एक मेड आती थी और युमना मजाग में उनकी एक्जेक्ट नकल भी उतार लिया करती थी और वो बताती है कि उनकी वो मिमिकरी करना ही उनकी एक्टिंग जर्नी की शुरुआत रही युमना ने अपनी प्राइमरी एजुकेशन लाहौर के सेक्रेट हार्ट कॉन्वेंट स्कूल से की और स्कूलिंग खत्म होते ही उन्होंने लाहौर की युनिवरस्टी आफ होम एकोनोमिक्स में एडमिशन ले लिया जहां से उन्होंने आर्ट्स, डिजाइन और अर्किटेक्चर में अपनी मास्टर्स दिग्री कम्प्लीट की उन्होंने इंटिरियर डिजाइनिंग में अपनी PG कम्प्लीट की है और उसके बाद रेडियो जॉकी और होस्टिंग की भी कुछ सालों तक जॉब की साथ ही स्कूल डे से ही वो सितार बजाने में भी माहिर थी और उन्हें पेंटिंग और पोईट्री लिखने का भी बहुत शौक रहा है और वो बताती है कि उन्हें पोईट्री लिखने की इंस्पिरेशन अपने मा से मिली है यानि अब आप समझ ही गए होंगे कि युमना बचपन से ही काफी फन लविंग और टैलेंटेड रही है और वो बताती है कि जब वो 20 साल की थी तबी से वो खुद को लेकर बहुत सीरियस और स्ट्रिक्ट भी थी और उसका रिजल्ट ही उन्हें आज उनके करियर में देखने को मिल रहा है उनके छोटे भाई मुहमद शाजेव युएस में बिजनसमैन है और अपनी पीजी खत्म करते ही युमना की पूरी फैमिली भी टैकसस युएस शिफ्ट हो गई और आज वो टैकसस से अपने काम के सिलसिले में कराची और लाहむ आती जाती रहती है और फैमिली एंड वर्क दोनों मैनेज करती है उनके फैमिली में उनके बहाई के अलावा उनकी दो सिस्टर्स भी है महरीन और अलीजा जैदी उनके फादर जमेंदार जैदी एक बिजनसमेन थे जो साल 2019 में हार्ट फेलियर की वज़ा से एक्सपायर हो गए उनकी मा शबाना नहीद जैदी एक हाउस वाइफ है और उनकी मा उनकी सबसे अच्छी दोस्त भी है सबसे जादा वो उनी से अटैस्ड है बट उनसे कभी कभी छोटी मोटी नोगजोग भी हो जाती है वैसे युमना की मा भी उनके साथ ही कराची और लाहोर में रहने लगी है युमना जब 8th क्लास में थी तब ही से उन्होंने अक्टिंग करना शुरू कर दिया था और कॉलेज डेज में वो ड्रामा में पार्टिसिपेट करने लगी थी बट अक्टिंग को अपना प्रोफेशन बनाने का खयाल उनके दिमाग में कभी नहीं आया था और उस ताइम वो बहुत इंट्रोवर्ट भी हुआ करती थी युमना की फैमिली एक्टिंग को लेकर स्टार्टिंग में थोड़ी कंसरवेटिब थी पर वो सब उनकी सबसे बड़ी बहन ने जेला क्योंकि उन्हें तब एक्टिंग के ओफर्स आते थे तो उनके पैरेंट्स उन्हें मना कर देते थे बट युमना को लग्की लिए ये सब नहीं जेलना पड़ा और जब तक वो बड़ी हुई तब तक लग्की लिए उनके पैरेंट्स लीनियंट हो चुके थे जब वो एक्टिंग का सोचने लगी तब वो सोचती थी कि उन्हें कोई न कोई साइड रोल या सिस्टर का रोल तो मिल ही जाएगा उस टाइम वो लुक्स पर बिलकुल भी ध्यान नहीं देती थी और ये मानती रही कि उनसे जादा उनके भाई बैंड जादा सुंदर है बट टाइम के साथ अब वो ये मानने लगी है कि उनके फेस पर उनकी अच्छी सोच और अच्छे काम की वज़ा से वो नूर दिखने लगा है और वो एज के साथ लुक्वाइज और भी अच्छी होती जा रही है खेर तो उस ताइम अपने लुक्स पर ध्यान नहीं देने वाली सोच की वज़ा से उनका फोकस हमेशा बस इस बात पर रहा कि उन्हें जो भी रोल करने का मौका मिल रहा है वो ऐसा होना चाहिए कि बहले ही वो रोल चार लोगों से रिजेक्ट होकर उनके पास आया हो बट उनके काम से उस केरेक्टर में इतनी जान डाल पाए कि वो केरेक्टर यदी मिठी भी हो तो सोना वनकर निकले और बहुत शाइन करे और टाइम के साथ उन्हें स्ट्रॉंग केरेक्टर्स दारेक्ली ओफर होने लगे ऐसे ही इंसीडेंट से जुड़ी उनकी लाइफ की कुछ बाते और है जो मैं वीडियो के एंड में बताऊंगी बट उससे पहले उनके करियर के बारे में जान लेते हैं खेर तो जब साल 2012 में पाकिसानी ड्रामा इंडस्ट्री उठने लगी तब युमना इस फील्ड में आई बट यहां आने के लिए उनके दोस्त अफान वहीद ने उन्हें इंसिस्ट किया था जिसके बाद युमना ने एरी डिजिटल के शो ठकान से अपना डेब्यू करने का डिसीजन लिया इसमें उन्होंने महक नाम की लड़की का एक बहुत छोटा सा सपोर्टिंग रोल निभाया था बट उनके एक्टिंग को ओडियंस का बहुत प्यार मिला जिसके बाद उन्हें एरी डिजिटल का ही एक शो और ओफर हुआ खुजी एक रोग और उस शो में उन्हें लीड रोल मिल गया इसमें उन्होंने आबरू का रोल प्ले किया था इन दो शोट को करने के बाद वो तेरी राह में रूल गई मेरी दुलारी जैसे कई शोज का पार्ट रही पर रिष्टे अधूरे से उनके करियर का वो शो रहा जिसने उनकी किस्मत बदल कर रख दी इसमें उन्होंने एक वाइफ का रोल निभाया था और उनके रोल को बहुत बार अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया जाता रहा प्ले किया था जिसकी मा मर जाती है और उसके फादर उसे चोड़ जाते हैं और वो घर में अकेले फाइनेंशल इशूज जहिलते हुए खुश होकर जीती है इसमें उनकी चामिंग पसनालेटी और एहमद अली के साथ उनकी बॉंडिंग को बैस्ट ऑन स्क्रीन कपल के था युमना बताती है कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उनका शो दिल ना उमीद तो सही कभी कोई देखेगा भी पर सुम्बल का केरेक्टर भी उनके बैस्ट रोल्स में से एक बन गया करंटली वो तेरे बिन शो में वाह जली के साथ नजर आ रही है और सभी को पता है कि आज उनकी पॉपिलरिटी किस लेवल पर पहुँच चुकी है और ये शो वर्ल्डवाइट पॉपिलरिटी लूट रहा है वो बचपन से ही सिर्फ खुद को अपना कमपेटिटर मानती है और हमेशा से ही अपनी सोच इस थरह रखती है कि आपको इस ताइम जो मिल रहा है आप उसी में अपनी खुशी डून लो बट युमना की ये सोच हमेशा से नहीं थी बलकि काफी सपने तूटे और जो चाहा वो ना मिल सका उसके बाद उनकी सोच में टाइम के साथ अंतर आ ना था और ना ही फेम पना बट क्योंकि वो हर दो मिनिट में गौट को याद करती रहती है इसलिए उन्हें सब कुछ अपने आप मिलता गया और वो खुद को काफी फॉचुनेट मानती है युमना ने बचपन में ना कभी टीवी देखा और ना ही फिल्म्स फिर भी आज व लेकर वो खुद को इंप्रूव करने लगी वैसे आज युमना और वहाज अली की बॉर्णिंग सभी को बहुत अच्छी लगती है पर शायद आप ये नहीं जानते होंगे कि पहली बार युमना की वहाज से मुलाकात पर उनका पहला इंप्रेशन कुछ अजीब ही रहा था युमना को लगा था कि ये कौन बंदा है जो बड़ा सैड सा रहता है और वो सबसे पूचती फिरती थी कि इसको क्या हुआ है बट वो पहले ही दिन से वहाज के साथ बहुत कमफरेबल थी और आज दोनों ही एक दूसरे के फेवरेट को स्टास भी बन गए हैं प्रडक्शन बहुत अच्छी है इसलिए उन्होंने बिना कुछ सोचे समझे इस रोल को एक सेकिंड में हां बोल दिया वैसे युमना के बारे में एक नेगेटिव बार शोशल मीडिया पर ये चलती रहती है कि वहाज के सामने एज में बहुत बड़ी लगती है विच आप परसनली फिल को जरूर पसंद आया होगा यदि आपको ये वीडियो सच में पसंद आया है तो प्लीज मेरे इस काम को आप एक लाइक जरूर दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज बिल्कुल ना भूले थैंक यू सो मच पो वाचिंग इस वीडियो स्टे कनाक्टिट बी